देखिए हम लगातार ये बात कह रहे हैं कि अलाइन्स को लेकर दोनों दलों में चर्चा चल रही है बहुत ही अच्छे वातावरण में चर्चा चल रही है और दोनों दलों का ये प्रयास है कि तमाम जो aspirations होती हैं महत्वकांग्शाएं होती हैं एक राजनेतिक दल की प्रत्याशियों की उनको दरकिनार करते होए एक जुठ होकर मजबूती से हर्याना के हित्मे और हर्याना के लोगों की मांग के अनुसार मिलके चुनाव लड़ा जाए कौन सी सीटे होंगी कितनी सीटे होंगी इस पे ball by ball commentary नहीं की जा सकती है ये कमरे के भीतर बैठके जो चर्चाएं करी जाती है उससे जो एक निशकर्ष निकलता है वो आपसे जरूर साजा किया जाएगा बस मैं alliance पर इतना ही कह सकता हूं कि जब भी कोई सकरात्मक development होगी त है उमीद भी है जो कहना चाता मैं व्यक्तिगत बयानों पर या इंडिविज्वल सीट्स पर कोई बयान नहीं देना चाता मैं बस इतना आपको कह सकता हूं कि alliance को लेकर दोनों दलों में आरजू भी है हसरत भी है उमीद भी बहुत बस शुक्रें देखिए अभी तो आखरी तारीक नॉमिनेशन की बारा तारीक है बारा तारीक से पहले फैसला ले लेंगे और अगर मन नहीं मिले अगर विन-विन सिचुएशन नहीं हुआ तो फिर छोड़ देंगे अभी कोई कोई इस प्रकार के मैं बयान नहीं देना चाता बादचीट चल रही है बादचीट सकर बादचीट से चरचा से हर्याना के हित्में बेश के हित्मे ताफिक कोई कोई बाद बह Matthew यह देखिया मैं वही कह रहा हूं कोई बूसरी पटी के नेता का बयान हो मेरी पार्टी के नीता का बयान हो कोई व्यक्तिकत सीट का माम लाओ मैं किसी भी व्यक्ति पर या सीट पर टिपणी नहीं करूँगा मैं एक मोटे मोटे तौर पे जो चर्चाएं चल रही हैं उसके बारे मैं आपसे बातचीत कर रहा हूं साजा कर रहा हूं उमीद है कि जल्द हम सब आपसे मीडिया के भीतार आकर उबरू होंगे और कुछ गुड निउस आपको देंगे थैंक यू